Hey guys, welcome back to my channel Beauty Skills. My name is Riya. So guys, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ karwa chauth के लिए मेकअप लुक शेयर करने वाली हूँ। एंड गाइस, ये लुक इतना ज़्यादा फ्रेंडली है ना कि आप इसे किसी भी कलर के आउटफिट के साथ कैरी कर सकते हो एंड आप इसे सूट के साथ भी वेयर कर सकते हो। ये बहुत ही ज़्यादा फ्रेंडली मेकअप लुक है एंड आप इसे दिवाली में भी अगर चाहो तो कर सकते हो। So without any further ado, quickly get into the video. So guys, आप जब भी मेकअप करते हो ना, आप कंप्लेन करते हो कि आपका जो बेस है वो बहुत जल्दी ऑयली हो जाता है, मेकअप फ्रेश नहीं लगता या फाउंडेशन स्मूथली एप्लीकेशन नहीं होता। उसके पीछे रीज़न ये है कि आप लोग मेकअप करने से पहले अपने फेस को क्लीन नहीं करते हो। आप बोलते हो मैंने दो घंटे पहले फेस वॉश कर तो लिया था, बट that's not enough. आप जिस वक्त मेकअप करते हो ना, बिल्कुल उसी के जस्ट पहले अपने फेस को आप वॉश करो। इससे क्या होगा ना, आपके फेस में बिल्कुल भी गंदगी, डर्ट, डेड स्किन सेल्स कुछ नहीं रहेगा, तो आपकी स्किन एकदम फ्रेश लगेगी, तो आपका मेकअप भी फ्रेश लगेगा, लॉन्ग लास्टिंग रहेगा, ठीक है। तो जिस वक्त आप मेकअप करते हो एकदम उसी से पहले आप अपने फेस को वॉश कर लिया करो, ओके। फेस वॉश हो जाने के बाद आपके अगर बहुत ज़्यादा ऑयली स्किन है तो आप थोड़ा सा आइस क्यूब वगैरह फेस पे रफ कर सकते हो। उसके बाद पाँच मिनट वेट कर लेना, देन मेकअप स्टार्ट करना। अगर नॉर्मल टू ड्राई स्किन है मेरी तरह तो आप सिंपली से मॉइस्चराइज़र लगा लो। एंड मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद हम लोग यहाँ ज़्यादा लेयरिंग नहीं करेंगे, बहुत ही सिंपल रखेंगे, ठीक है। लेयरिंग करने से मेकअप बहुत जल्दी केकी हो जाता है, ख़राब लगता है बेस, ठीक है। तो इसलिए मॉइस्चराइज़र लगा लिया। अगर डे टाइम है तो मॉइस्चराइज़र ऐसा लगा लो जिसमें एस पी एफ भी है या फिर सनस्क्रीन अलग से भी लगा सकते हो। मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद मैं यहाँ पर लिप बाम लगा रही हूँ अपने लिप्स पे। एंड then उसके बाद मैं अपने फेस पे फाउंडेशन सॉरी प्राइमर लगाऊंगी। प्राइमर को ज़रूर लगाए, कभी भी स्किप ना करें। प्राइमर क्या करता है, आपके फेस में जितने भी गड्ढे हैं उनमें जाकर फिल हो जाता है एंड आपके फेस को एक स्मूथ बेस देता है, जिसके ऊपर जब आप फाउंडेशन लगाओगे तो वो ईजिली आपके फेस पे लग जाता है। सो गाइस, मैं यहाँ पर फुल कवरेज फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ। अगर आप चाहो तो फाउंडेशन के जगह पे सीसी क्रीम, बीबी क्रीम कुछ भी यूज़ कर सकते हो जो आपको कंफर्टेबल लगे। मैं यहाँ पर मेबलिन का सुपर स्टे फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ एंड ये बहुत ही अच्छा कवरेज देता है आपके फेस को एंड ऑल्सो ये लॉन्ग लास्टिंग भी रहता है, बट आपको इसे अच्छे से सेट करना पड़ेगा, अदरवाइज़ ये ट्रांसफ़र करता है, ओके। एंड इसके ऊपर फुल रिव्यू वीडियो मैं बहुत जल्दी अपने चैनल पे लाने वाली हूँ, तो अगर आपको देखना है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आप वीडियो को मिस ना कर दो, ओके। फाउंडेशन का एप्लीकेशन हो जाने के बाद आपको क्या करना है, फाउंडेशन को सेट करना है ताकि वो दूसरे जगह पे ट्रांसफ़र ना हो जाए, ओके। तो सेट करने के लिए मैं यहाँ पर कॉम्पैक्ट पाउडर का यूज़ कर रही हूँ। तो कॉम्पैक्ट पाउडर को आपको अपने फेस पे घिसना नहीं है, बिल्कुल टैप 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 करके आपको लगा लेना है ताकि फाउंडेशन अपने जगह पे सेट हो जाए, ओके। एंड गाइस, फेस के साथ साथ आपको नेक को भी सेट कर लेना है। फाउंडेशन, कॉम्पैक्ट सब कुछ आपको नेक पे भी लगाना है ताकि ऐसा ना लगे कि नेक किसी और का और फेस किसी और का है, तो आप ही का लगना चाहिए। इसीलिए बैलेंस करने के लिए फाउंडेशन एंड कॉम्पैक्ट को आपको नेक पे भी लगाना है, ओके।
Then बारी आती है ब्लश की, तो मैं यहाँ पर स्टे कोर्की का ब्लश यूज़ कर रही हूँ। शेड बहुत ही ज़्यादा प्यारा और नेचुरल है, पिगमेंटेशन काफ़ी अच्छी है and product is so good and बिल्कुल भी स्पॉन्सर नहीं है, मेरा अपना ऑनेस्ट रिव्यू है। एंड गाइज जब भी आप कुछ भी प्रोडक्ट लगाते हो ना अपने फेस पे तो हमेशा एक्सेस को निकाल दो एंड उसके बाद अप्लाई करो। ये मेकअप का गोल्डन रूल है। अगर आप एक्सेस प्रोडक्ट अपने फेस पे डायरेक्टली अप्लाई कर लोगे तो आपका मेकअप ख़राब हो जाएगा, इसलिए एक्सेस को निकाल दो then लगाओ तो ओवर डन भी नहीं लगेगा ना। सो गाइज अगर आपको कम से कम प्रोडक्ट में कम से कम समय में अच्छा वाला मेकअप करना है ना तो आप ज़्यादा मत सोचो, ब्लश को ही अपने आईलिड्स पे लगा लो, इससे बहुत ही क्यूट सा लुक आएगा। एंड ये जो लुक है ना आपके सभी आउटफिट के साथ चल जाएगा, इवन वेस्टर्न कपड़ों के साथ भी चल जाएगा। ओके, तो मैंने सेम ब्लश को अपने आईलिड्स पे अच्छे से लगा लिया। एंड उसके बाद बारी आती है हाइलाइटर की, तो मैं यहाँ पर वेट एंड वाइल्ड का हाइलाइटर यूज़ कर रही हूँ। हाइलाइटर को मैं अपने नोज़ के टिप पे लगाऊंगी, नोज़ के ऊपर जो ब्रिज ऑफ the nose जिसे कहते हैं वहाँ लगाऊंगी, एंड चिक्स के ऊपर जो बोन्स वाला एरिया होता है हाई पॉइंट्स वहाँ पे लगा लूँगी, आइज़ के इनर कॉर्नर्स पे लगा लूँगी, चिन पे, लिप्स के ऊपर, जहाँ जहाँ भी आपको चाहते हो कि थोड़ा ग्लो करे आपका फेस, हर जगह पे आप लगा लो हाइलाइटर को। एंड मैं यहाँ पर हाइलाइटर को थोड़ा सा अपने आईलिड्स के बीचों बीच में लगाऊंगी ताकि मेरी आईलिड्स भी थोड़ी सी शाइन करे। Then guys मैं यहाँ पर लैक्मे का आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ। ये जो लाइनर है ये बहुत ही अच्छा वाला लाइनर है एंड मेरा फेवरेट आईलाइनर है। इसे अप्लाई करना बहुत ज़्यादा ईजी होता है क्योंकि इसका जो एप्लीकेटर है वो बहुत ही ज़्यादा थिन है, तो आप इसके हेल्प से जैसा चाहो वैसा लाइनर ड्रॉ कर सकते हो एंड आपको बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत है। तो मैं यहाँ पर सिंपल सा अपने लैश लाइन को फॉलो करते हुए पतला सा लाइन ड्रॉ कर लूँगी दोनों आइज़ में एंड इसी के साथ मेरा आईलाइनर लुक कंप्लीट हो जाता है। आईलाइनर के बाद बारी आती है मस्करा की, तो मैं यहाँ पर लैक्मे का ही मस्करा यूज़ कर रही हूँ एंड आप चाहो तो फॉल्स लैसेस भी यूज़ कर सकते हो, बट मुझे फॉल्स लैसेस पर्सनली ज़्यादा पसंद नहीं है इसलिए मैं अभी यूज़ नहीं करूँगी, मैं मस्करा यूज़ कर रही हूँ। एंड ये जो मस्करा है ना ये आपके फॉल्स लैसेस की कमी को पूरा कर देगा। अगर आप अच्छे से इसको एक्सेस को जैसे निकाल दोगे एंड उसके बाद अच्छे से अपने आईलिड सॉरी क्या आई लैसेस पे अप्लाई कर लो तो आपके आई लैसेस को बहुत अच्छा खासा लेंथ एंड वॉल्यूम दे देता है, आपको फॉल्सेस की कमी महसूस नहीं होने देगा। सो गाइस मस्करा अप्लाई हो जाने के बाद मैं अपना लिपस्टिक अप्लाई कर लूँगी एंड लिपस्टिक के लिए मैं यहाँ पर नायका का लिक्विड लिपस्टिक यूज़ कर रही हूँ 23 जानवी। एंड गाइस मैं सिर्फ इसको यूज़ नहीं कर रही हूँ, इससे पहले मैंने ब्लू हेवन का एक लिपस्टिक अप्लाई किया हुआ है एंड इसके बाद छूट गया था मेरा आईब्रो, तो आईब्रोज़ को सेट करने के लिए मैं यहाँ पर आईब्रो पेंसिल का यूज़ कर रही हूँ। ये जो आईब्रो पेंसिल है ये लोकल आईब्रो पेंसिल है जिसे मैंने लोकल मार्केट से लिया था, तो आप एडीएस समझ सकते हो, एडीएस जैसा ब्रांड होगा कुछ। एंड गाइज आईब्रो पेंसिल से जब भी आप आईब्रो को सेट करते हो तो मेक श्योर कि उसे आप स्मज कर लो कपड़े के हेल्प से, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा वो हार्ड हार्श सा लुक आता है। ओके, सो गाइस, इसी के साथ मेकअप लुक कंप्लीट होता है। एंड उसके बाद मैंने अपना आउटफिट चेंज कर लिया एंड हेयर स्टाइल के लिए मैंने बिल्कुल सिंपल सा मिड पार्टीशन कर लिया एंड बालों को अच्छे से कोम कर लिया और मैंने एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं किया। एंड उसके बाद मैंने अपना इयरिंग्स डाल लिया एंड चूड़ी डाल ली, एक हाथ में घड़ी डाल लिया। आप karwa chauth है तो घड़ी मत डालना, दोनों हाथ में चूड़ी ही डालना ज़्यादा बेटर लगेगा। आउटफिट को आप थोड़ा इग्नोर कर दो, मेरी मम्मी की पुरानी साड़ी है तो मैंने, मेरे पास सामने यही दिखा तो मैंने यही पहन लिया। आप इसे किसी भी आउटफिट के साथ इस मेकअप लुक को कर सकते हो। तो मेकअप लुक पे फोकस करो, साड़ी को थोड़ा इग्नोर करते हैं। ओके सो गाइज, आप मुझे ज़रूर कमेंट करके बताओ कि आपको ये मेकअप लुक कैसा लगा। अगर आपको कुछ कमी लगी तो आप मुझे वो भी बताओ कि आपको कहाँ पे कमी लगी, मैं अगली बार उसे ज़रूर ठीक करने की कोशिश करूँगी। कोई सजेशन है वीडियो का तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो, कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, मैं हर कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करूँगी। ओके एंड गाइज, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को प्लीज़ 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 लाइक कर दीजिएगा। सब्सक्राइब कर सकते हो आप मेरे चैनल को। मेरे चैनल पे इसी तरीके के makeup, beauty, skin care, hair care, health, fitness, fashion से रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगे। सो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर आपको इन टाइप्स की वीडियोस को देखने में इंटरेस्ट है तो। एंड ऑल्सो गाइज, आप बेल आइकन को भी ज़रूर हिट करना ऑल करके, ताकि आप मैं जब भी वीडियोस अपलोड करूँ आप तक उस वीडियो की नोटिफिकेशन पहुँच जाए एंड आप किसी वीडियो को मिस ना करो। ऑल्सो गाइज, ये मेकअप लुक आप शेयर कर सकते हो उनके साथ जिनकी शादी हो गई है एंड karwa chauth के लिए मेकअप लुक करना चाहते हैं। ऑल्सो जिसकी शादी नहीं हुई है उनको भी शेयर कर सकते हो, वो भी इस मेकअप लुक को कर सकते हैं दूसरे आउटफिट के साथ। एंड मेकअप लुक बहुत ही ज़्यादा वर्सेटाइल है, फ्रेंडली मेकअप लुक है, आप किसी भी आउटफिट में किसी भी ओकेज़न में कर सकते हो। And thank you so much guys for watching this video. मिलती हूँ बहुत ही जल्दी आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।